Hello friends, welcome to our channel Carewell Pharma. तो हम देख रहे थे अपना B Pharmacy 4th semester का medicinal chemistry फर्स्ट, और आज हम जो है इसका लेक्चर थर्ड Cover करेंगे। और जो हमारा आज का टॉपिक है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें कुछ हमारे बहुत सब पार्ट्स भी हैं, तो चलिए देख लेते हैं। हमारा टॉपिक है आज का physicochemical properties in relation to biological action. सबसे पहले हम इसको समझते हैं क्या है। तो जो हमारी physicochemical properties है, इनको सब जानते हैं, मतलब फिजिकल और केमिकल कुछ दो तरह की हमारी प्रॉपर्टीज मिलकर यहाँ पे बनती हैं और ये हमारी क्या कर रही हैं, ये हमारे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो physicochemical properties in relation to biological action, यानी कि biological action के साथ इनका क्या संबंध है, इनका क्या रिलेशन है, ये इसको कैसे मतलब अल्टर करेंगी, चेंज करेंगी या क्या इफेक्ट डाल रही हैं, किस तरह से कनेक्टेड है, ये सब चीज़ों के बारे में हमको यहाँ पे पढ़ना है। पहले हम समझते हैं biological action से यहाँ पे मतलब कहना क्या चाहता है, कभी यहाँ पे कहना क्या चाहता है कि biological action क्या चीज़ है। चलिए यहाँ पे देखें तो बायो वर्ड से तो हम पहले से जानते हैं, बायोलॉजी हम पढ़ते हैं इलेवन ट्वेल्थ जूनियर से हमने अब तक पढ़ते आई है। तो बायोलॉजी मतलब क्या होता है, जीव विज्ञान, मतलब हमारी बॉडी के अंदर की पूरी की पूरी साइंस क्या होती है, कैसे होती है, तो हम वो बायोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं। यहाँ पे भी कुछ उसी रिलेटेड है, biological action. तो एक्शन का मतलब होता है कुछ मतलब लड़ाई झगड़ा नहीं, नहीं, कुछ भी मतलब वर्क एक्टिविटी, जो भी कुछ भी काम है, वर्क है, एक्टिविटी हमारी बॉडी के अंदर क्या चीज़ है उसके बारे में हमें यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है। तो बायो हो गया लिविंग बीइंग, एक्शन हो गया कोई भी एक्टिविटी हमारी बॉडी के अंदर जो एक्टिविटी होती है वो। तो यहाँ पे बस इतना हमको समझना है कि जो हमारी ये फार्म physicochemical properties हैं, इनका आखिर क्या रिलेशन है हमारी बॉडी के अंदर होने वाली एक्टिविटीज़ के साथ। सिंपल है ना, हमारी बॉडी के अंदर जो एक्टिविटी हो रही है उसके साथ हमारा क्या रिलेशन है इन physicochemical properties का। physicochemical properties क्या है, कुछ फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज मिलकर यहाँ बनती हैं, तो उनके नाम तो यहाँ पे ऑलरेडी दे ही रखे हैं ये वाले, ठीक है। अब बात करते हैं कि एक्चुअल में क्या चीज़ है यहाँ पे। तो वैसे तो बहुत सारे काम हमारी बॉडी के अंदर होते रहते हैं, जैसे एक्सक्रीशन हो रहा है, डाइजेशन हो रहा है, रेस्पिरेशन हो रहा है, इतना कुछ हो रहा है, लेकिन हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे medicinal chemistry. तो यहाँ पे हम कुछ दवाइयों से रिलेटेड लेते हैं। तो दवाइयों का क्या काम होता है हमारी बॉडी में कि जब भी हम कोई दवा खाते हैं तो वो हमारी बॉडी में जाएगी, किस तरह से जा रही है, कहाँ पे क्या काम कर रही है, कैसे असर करेगी, कौन सी दवा किसके लिए है। सोचने की बात है ना कि कोई दवा हमने वैसे डिस्प्रिन खाई तो ऐसा तो नहीं है कि डिस्प्रिन हमारा पेट का दर्द बंद करेगी, करेगी तो वो सिर का ही दर्द बंद ना, तो उसको कैसे पता चला, डिस्प्रिन है तो नॉन लिविंग बींग्स, फिर उसको कैसे पता चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो हमारी बॉडी का मतलब एक अजब ही गजब की चीज़ है हमारी बॉडी, जिसमें हमारा सारा कुछ काम ऑटोमेटिकली सब फिट है, उसी के अकॉर्डिंग होता रहता है। इतने सारे एंजाइम, रिसेप्टर, बहुत सारा कुछ है, इन सबको हम जो है आगे आगे जैसे जैसे क्लासें लेते रहेंगे सारे के बारे में हम जो स्टडी करते रहेंगे। तो उन्हीं में से एक टर्म हमारे यहाँ उठ के आता है फार्माकोकाइनेटिक्स। तो ये हम फार्माकोलॉजी के अंदर ऑलरेडी पढ़ चुके थे। तो उसमें हमारा क्या कि डायनेमिक था, उसमें क्या था कि ड्रग जो हम बॉडी के साथ खा रहे हैं क्या कर रहा है ड्रग। दूसरा हमारा था फार्माकोकाइनेटिक। तो यहाँ पे जो हमने ड्रग लिया अपनी बॉडी में, वो ड्रग हमारा किस तरह से पाथ फॉलो करेगा और किस तरह हमारा ड्रग होते हुए जाता है और किस तरह वो अपने साइट ऑफ एक्शन पे पहुंचेगा। मतलब ये समझिए कि ये हमारा एक वो है डायग्राम, रफ है, गंदा है, पता है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे जैसे हमारा अगर दर्द है तो हमने ड्रग यहाँ से लिया, इंटेक करके नीचे गया, तो वो आखिर यहाँ से लेके यहाँ तक कैसे पहुँचा, इस चीज़ को हम पढ़ते हैं अपनी फार्माकोकाइनेटिक्स में।
ठीक है। और इसमें चार प्रोसेस थी हमारी ए डी एम ई, जिसको हम देख चुके हैं, वो वीडियो भी आप जाके देख लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो वो सब चीज़ें हमारी यहाँ पे होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा मेन चीज़ है कि इसमें हमारी आयोनाइजेशन, मतलब ये प्रोसेस जितनी ये प्रॉपर्टीज़ है ना, ये क्या इफेक्ट डाल रही है। तो यहाँ पे हम पहली चीज़ अपनी पढ़ते हैं प्रॉपर्टीज़ में आयोनाइजेशन। अब बात की जाए बाकी जो भी ये प्रॉपर्टीज़ है ना, ये मोस्टली देखा जाए तो थर्ड सेम में बहुत सारी सेम थी हमारी प्रॉपर्टीज़। उनमें से कुछ कुछ प्रॉपर्टीज़ मतलब आप कहेंगे जैसे सॉल्युबिलिटी के ऊपर पूरा चैप्टर ही था, पार्टीशन कॉफिशिएंट ये भी हमने पढ़ा था, फिर प्रोटीन बाइंडिंग भी पढ़ा था, चिलेशन भी पढ़ा था, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट भी हैं। तो यहाँ पे हमारे इंपॉर्टेंट में अगर मैं बताऊँ तो आयोनाइजेशन हमारा इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, सॉल्युबिलिटी इंपॉर्टेंट है लेकिन आपको पता है इसके बारे में ऑलरेडी, पार्टीशन कॉफिशिएंट भी इंपॉर्टेंट है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी इंपॉर्टेंट है, और प्रोटीन बाइंडिंग देखा जाए ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये टर्म आपको पहले से पता है। एक नया टर्म हमारा यहाँ पे आता है, ये हमारा है बायो आइसोटर्मिज्म। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी क्वेश्चन इसी के ऊपर अगर आएगा मोस्टली इनके और इनके ऊपर आ सकता है, क्योंकि ये दो नए टर्म हमारे फोर्थ में यहाँ पे जुड़े हुए हैं, ठीक है फ्रेंड। इसी सिंपल सी बात है यहाँ पे। अब जो है हम आज की वीडियो में जो Cover करेंगे वो हमारा होगा सिर्फ आयोनाइजेशन, क्योंकि ये थोड़े से लेंदी वीडियो ना हो, आज की इंट्रो वीडियो थी थोड़ी बहुत इसके बारे में। उसके बाद हम जो आगे चार को Cover कर लेंगे, then हम इन तीन को, यानी कि दो तीन वीडियो में हम जो है इस physicochemical properties को खत्म करेंगे अपना, ठीक है। तो आयोनाइजेशन हम समझते हैं सबसे पहले है क्या, कैसे है। एक प्रोसेस होती है आयोनाइजेशन। सिंपल हम टर्म में समझें कि मान लीजिए कोई भी हमारा एक कंपाउंड है, यहाँ पे हमने NaCl ले लिया, इसका डिसोसिएट होना और Na positive और Cl negative में कन्वर्ट होना, ये हमारा क्या है, एक आयोनाइजेशन प्रोसेस है। मतलब सिंपल समझ लो कि कोई भी एक ड्रग है, न्यूट्रल है, साल्ट है, उस पर कोई भी चार्ज नहीं है, वो अनआयोनाइज फॉर्म में है, उसका एक आयोनिक फॉर्म में कन्वर्ट हो जाना, वो हमारा कहलाता है आयोनाइजेशन प्रोसेस। सबसे सिंपल मैं आपको वाटर का बताता हूँ। वाटर हमारा न्यूट्रल यहाँ पे है, इसको अगर हम डिसोसिएट करें तो ये हमारा H positive ion में टूटता है और इधर हमारा टूटता है OH नेगेटिव आयन में। तो ये वाली जो पानी की फॉर्म है वाटर की, ये हमारी क्या है, अनआयोनाइज फॉर्म है, या हम इसको बोलते हैं नॉन आयोनाइज फॉर्म बोल सकते हैं। और ये वाली जो हमारी फॉर्म टूट के आ रही है, ये हमारी है यहाँ पे आयोनिक फॉर्म या आयोनाइज फॉर्म है। तो इस तरह से ये हमारा टर्म कहलाता है आयोनाइजेशन और अनआयोनाइजेशन। अब एक मैं आपका कंसेप्ट क्लियर करता हूँ, ये बहुत लोगों को होता है, क्लियर कर लो, बहुत लोगों को नहीं पता होगा कि हम कैटायन किसको बोले और एनायन किसको बोले, बहुत बार कंफ्यूजन हो जाता है। और आखिर मतलब इलेक्ट्रॉन रिलीज और डोनेट, इसका मतलब क्या होता है। तो ये समझो कि ये वाला जो हमारा कंपाउंड है, अब इसमें क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन रिलीज हुए अगर, अब इलेक्ट्रॉन रिलीज हुए मतलब क्या है कि इधर से इलेक्ट्रॉन इसको मिल गए, तो इधर से इलेक्ट्रॉन दिए गए तो इसने ले लिए। अब इसने जब इलेक्ट्रॉन लिए हैं तो इस पर क्या चार्ज आ रहा है, एक पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, मतलब इसके पास कुछ है यहाँ पे। तो इलेक्ट्रॉन रिलीज वाला जब यहाँ पे हो तो ये पॉजिटिव हो गया और इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट हो गए। एक्सेप्ट का मतलब क्या है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इसने इससे ले लिया और जब इससे लिए तो कुछ इस पे माइनस था एकदम हो गया ना, तो यहाँ पे हमारा एनायन आ गया। मतलब आप सिंपल समझिए, पॉजिटिव जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से इधर वाले ग्रुप से रिलीज किए जा रहे हैं, आपको सिंपल ये टर्म याद रखना है, पॉजिटिव वाला कैटायन होता है और नेगेटिव वाला एनायन होता है।
तो ये आप समझ गए, एग्जाम्पल आपने सब देख लिया, NaCl का Na positive, Cl negative, CH3 ये हमारा एसिटिक एसिड है, ये हमारा इस तरह टूटता है। ठीक है फ्रेंड, अब हम समझते हैं अपनी बात की आखिर इसका, जिसके लिए हम ये पढ़ रहे थे रिलेशन टू biological action, आखिर इसका रिलेशन क्या है biological action में, इस चीज़ को हम यहाँ पे समझेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पे वही मैंने बता दिया, ये हमारा फार्माकोकाइनेटिक्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। मतलब जो भी चीज़ होगी, यानी कि या the movement of drug in body, यानी कि बॉडी के अंदर जो हमारा ड्रग का मूवमेंट है, यानी कि हमने कोई ड्रग खाया तो वो किस तरह से हमारी पूरी बॉडी में मूव कर रहा है, इस चीज़ को हम जो है यहाँ पे डिस्कस करते हैं और इसमें हमारा आयोनाइजेशन का बहुत ज़्यादा रोल होता है। ठीक है, अब कोकाइनेटिक्स में हमारे चार थे, ADME, absorption, distribution, metabolism, excretion, ये हमको पता था। अब एक चीज़ आती है कि हमारा ड्रग, जैसे हमने यहाँ पे देखा, ये हमारा है कोई भी, जैसे ये ड्रग ले लो, NaCl है, साल्ट है, ये हमारा अनआयोनाइज फॉर्म में है, ये हमारा आयोनाइज फॉर्म में। तो हमारा ड्रग कैसा होना चाहिए, जब हम उसको अपनी बॉडी में लेते हैं तो वो हमारी बॉडी में मूवमेंट करेगा, तो वो आयोनाइज फॉर्म में होना चाहिए कि अनआयोनाइज फॉर्म में होना चाहिए, यही तो हमारा मेन कंसेप्ट है यहाँ पे। तो यहाँ पे बात की जाए तो ये हमारा जो ड्रग है वो दोनों में होना चाहिए, कहीं पे अनआयोनाइज फॉर्म में होना चाहिए तो कहीं पे आयोनाइज फॉर्म में होना चाहिए, ये इसके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब आप पहले नेचर समझ लो इसका, देन हम इसकी जो आगे की बात करेंगे। तो जो अनआयोनाइज फॉर्म में हमारा कोई भी ड्रग होगा तो उसका जो होता है लाइपोफिलिक नेचर का होता है। लाइपोफिलिक हमारे जो मतलब ऑयली नेचर के होते हैं। आयोनाइज फॉर्म में जो ड्रग होगा वो हमारा हाइड्रोफिलिक नेचर का होगा, यानी कि वाटर सॉल्यूबल जो हमारे ड्रग होते हैं वो वाले पानी के नेचर का होगा। चलिए तो अब हम समझते हैं कि ये लाइपोफिलिक और हाइड्रोफिलिक इनका क्या इफेक्ट है और आयोनाइज होना चाहिए कि अनआयोनाइज फॉर्म, ये इसका क्या इफेक्ट है। तो सबसे पहले ये समझिए कि हमारा ड्रग है वो क्या है, अनआयोनाइज फॉर्म में है यानी कि लाइपोफिलिक है, और आयोनाइज फॉर्म में हो तो हमारा क्या होता है हाइड्रोफिलिक। यानी कि ये समझो कि अगर ये हमारा इस साइड है तो ये अनआयोनाइज, यानी कि अगर ये इस तरह से है तो ये हमारा क्या हो जाएगा लाइपोफिलिक नेचर का, और अगर ये आयोनाइज हो गया तो हमारा होगा हाइड्रोफिलिक नेचर का। बात समझते हैं यहाँ पे कि ड्यूरिंग इंटेक, यानी कि जब हम कोई दवा ले रहे हैं अपने, यानी कि ड्रग या मेडिसिन को जब हम अपने अंदर ले रहे हैं उस टाइम पे वो ड्रग हमारा अनआयोनाइज फॉर्म में होना चाहिए, ये हमारा कंपलसरी है, यानी कि वो न्यूट्रल होना चाहिए। आप लोगों ने ये देखा होगा जब भी आप कोई टैबलेट खाते हो या दवा खाते हो तो उसको ब्रेक करके या उसकी रिएक्शन करा के तो नहीं खाते, क्योंकि कहीं पे होते नहीं है, उसको हम डायरेक्ट जो है अपने बॉडी में ले लेते हैं, मुंह से खा लेते हैं। तो वो सिंपल हमारा होता है उस टाइम पे अनआयोनाइज फॉर्म में, यानी कि जैसा वो बना हुआ होता है टैबलेट या कैप्सूल वैसी होती है। रिएक्शन तो तब स्टार्ट होती है ना जब वो हमारी बॉडी के अंदर चली जाती है, उस टाइम पे कुछ नहीं होता। फिर वो हमारी बॉडी में आई, बॉडी में आने के बाद सबसे पहले तो उसकी लिबरेशन होती है। जैसे मान लो ये है कि कोई भी ड्रग हमारा है, यहाँ से हमने टैबलेट खाई, डायग्राम नहीं, फीलिंग को समझना, तो ये हमारा हो गया स्टमक, ठीक है। कोई भी हमने टैबलेट खाई वो पहले यहाँ आएगी, उसको च्यूइंग वगैरह होगी, खा खो के मतलब फाइनली यहाँ आ गई। उसके बाद इसको यहाँ पे एच सी एल होता है हमारा, थोड़ा ब्रेक डाउन हो गया, मतलब वो टैबलेट हमारी टूट गई। फिर वो हमारी मेन पहुँचे यहाँ पे, और ये हमारी होती है स्मॉल इंटेस्टाइन।
ठीक है फ्रेंड, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में हम सबको पता है कि जो हमारा मेन एब्जॉर्प्शन का काम होता है, यानी कि जब हमारा ड्रग है वो ड्रग इस इंटेस्टाइन से निकल के हमारी ब्लड की कैपिलरी में पहुंचता है, तो वो हमारी होती है स्मॉल इंटेस्टाइन वाली जगह। तो यहाँ पे फिर हमारा क्या हो जाएगा कि ब्लड के अंदर हमारे सिस्टमेटिक रेगुलेशन में जो भी हमारा ड्रग हो वो यहाँ पे एंटर कर जाएगा हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुँचने के बाद। ये हमारा दूसरा काम हो जाएगा। तो इस टाइम पे यहाँ पे तो हमारा ड्रग अनआयोनाइज्ड फॉर्म में था, लेकिन जब ये हमारा ड्रग ब्लड में मिलेगा तो ब्लड में वो ड्रग हमारा कैसा होना चाहिए, ये यहाँ देखें तो ड्यूरिंग एब्जॉर्प्शन हमारा जो ड्रग होता है वो ब्लड में पहुंचता है, और ब्लड का जो हमारा नेचर होता है वो हमारा होता है हाइड्रोफिलिक। और आपने एक चीज़ पहले ही देखी थी कि लाइक डिजॉल्व लाइक मैटर हो रहा है कि अगर कोई भी नेचर मतलब है सेम सेम लगा होना चाहिए यहाँ पे। तो अगर ये ड्रग हमारा ब्लड में पहुंच रहा है, ब्लड हमारा हाइड्रोफिलिक नेचर का है, तो हमारा जो ड्रग है, drug should be hydrophilic, drug का भी हमारा हाइड्रोफिलिक में होना जरूरी है। और ड्रग हाइड्रोफिलिक में कब होगा, इसको हम मिलाएं तो ड्रग हमारा हाइड्रोफिलिक में होगा जब वो हमारा क्या होगा, आयोनाइज फॉर्म में होगा। यानी कि फ्रेंड ये समझ आता है कि जब एब्जॉर्प्शन होगा हमारा कोई भी ड्रग है वो अगर ब्लड के अंदर पहुंचेगा उस टाइम पे जो हमारा ड्रग है वो हमारा किस में होना चाहिए, अनआयोनाइज फॉर्म में होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा ड्रग था अनआयोनाइज फॉर्म में, सॉरी, और यहाँ पे हमारा ड्रग है आयोनाइज फॉर्म में। तो यहाँ पे एब्जॉर्प्शन के दौरान, ब्लड में पहुंचने के दौरान हमारा ड्रग आयोनाइज फॉर्म में होना चाहिए। देन अब यहाँ पे हमारा ये आयोनाइज हो गया, अब ये हमारा ब्लड जो है पूरी बॉडी में हमारा कनेक्ट होता है, ये हमको पता है, एक एक मतलब बॉडी में हमारा ब्लड का एक एक पार्ट पहुंचता है, पैर के अंगूठे तक पहुंचता है, सिर के ऊपर तक पहुंचता है, मतलब हमारे तो ब्लड हर तरफ पहुंचता है। तो अब ये पहुंचेगा, अब मान लो यहाँ पे हमारे चोट लगे, यहाँ पे हमारे दर्द हो रहा है, यहाँ पे पहुंच रहा है, उस जगह पे वो ड्रग हमारा पहुंचेगा। तो ये समझो, ले लो यहाँ पे हमारा हाथ ही है, कोई भी हाथ है, एक बॉडी पार्ट है, यहाँ पे इस ड्रग की ज़रूरत है, तो इसको हम थोड़ा वाइडली लिखें तो ये हमारी क्या है, स्लाइड प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये हमारे सेल हैं, सेल के टिश्यू हैं, इसके पार्ट हैं, इस तरह समझ लेते हैं हम। तो हम एक पार्ट इसमें से उठा लेते हैं। तो ये हमारा जो सेल है अंदर का पार्ट है, इसकी जो ये लेयर होती है यहाँ पे, मतलब एक सेल के अंदर ही हमारी सारी प्रोसेस होती है। तो ये सेल की जो ये वाली लेयर होती है ये हमारी बनी होती है फॉस्फोलिपिड से, ठीक है फ्रेंड, फॉस्फोलिपिड से बनी होती है। अब फॉस्फोलिपिड वर्ड से ही पता चल रहा है कि इसमें कुछ लिपिड वगैरह होते हैं, और लिपिड वगैरह होते हैं यानी कि ये हमारा क्या हो जाता है, ऑयली नेचर, यानी कि हम सीधी भाषा में कहें तो ये हमारा होता है लाइपोफिलिक नेचर का होता है। यानी कि अब हम कहें कि जो हमारा ड्रग है डिस्ट्रीब्यूशन के दौरान, जहाँ से मतलब यहाँ से हमारा निकल चुका है ड्रग, डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है पूरी बॉडी में और हमारे साइट ऑफ एक्शन पे जाके अब वो लगेगा। तो यहाँ पे जो ड्रग डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है हमारा, यहाँ पे ड्रग जो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है तो वो साइट ऑफ एक्शन पहुंचेगा। तो उस टाइम पे हमारा जो नेचर होता है उस जगह का, वो हमारा क्या होता है, यानी कि ड्रग की जो मेम्ब्रेन होती है उसका जो नेचर क्या होता है, लाइपोफिलिक होता है। यानी कि नीड टू सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करना है, हमारी कोई भी ड्रग है वो इस सेल के अंदर पहुंचना है, उसको पहुंचने के लिए उसको इससे क्रॉस करना पड़ेगा, और इसको क्रॉस करने के लिए क्या करना है, उसको इसी के नेचर का होना जरूरी है। और ये हमारी फॉस्फोलिपिड की बनी होती है, फॉस्फोलिपिड हमारा लिपिड है, और लिपिड हमारा क्या है, ऑयली नेचर का है, और ऑयली से हमारा क्या होगा, लाइपोफिलिक नेचर का है। यानी कि यहाँ पर ये लाइपोफिलिक नेचर का होता है, तो इसके लिए ये हमारा कंपलसरी है कि ये हमारा जो ड्रग, ये हमारा लाइपोफिलिक नेचर का है, तो हमारा ये भी कंपलसरी कि जो हमारा ड्रग है वो भी हमारा लाइपोफिलिक नेचर का होना चाहिए। अब लाइपोफिलिक देखें तो लाइपोफिलिक हमारा क्या था, अनआयोनाइज फॉर्म में था, यानी कि यहाँ पे अगेन हमारा जो ड्रग है वो हमारा अनआयोनाइज फॉर्म में होना चाहिए। अगर उसको किसी भी साइट ऑफ एक्शन पे अंदर पहुंचना है, उसको सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करना है, तो उसको अनआयोनाइज फॉर्म में होना चाहिए। यानी कि फ्रेंड्स आप यहाँ पे ये चीज़ समझे कि जो हमारा मेन ड्रग था वो पहले अनआयोनाइज फॉर्म में था, फिर वो यहाँ पे गया ब्लड में, वो अच्छे से तब डिजॉल्व होगा जब वो हमारा आयोनाइज फॉर्म होगा, यानी कि हाइड्रोफिलिक नेचर का होगा। देन वो डिस्ट्रीब्यूशन के दौरान हमारा तब अच्छे से डिजॉल्व होगा जब वो लाइपोफिलिक नेचर का होगा, यानी कि अनआयोनाइज फॉर्म में होगा। तो इस तरह हमने देखा कि ड्रग हमारा unionise, then ionise, then unionise, यानी कि उसको तीनों में कन्वर्ट होना बहुत जरूरी है। अगर वो यहाँ पे आयोनाइज फॉर्म में कन्वर्ट नहीं होगा तो वो ब्लड में अच्छे से डिजॉल्व नहीं होगा, तो उसकी बायो एबिलिटी जो होती है वो उसको हंड्रेड परसेंट नहीं मिलेगी। अगर वो डिस्ट्रीब्यूशन के दौरान हमारा अनआयोनाइज फॉर्म में नहीं आता है तो वो डिजॉल्व अच्छे से नहीं होगा, और डिजॉल्व भी नहीं होगा जब वो सेल के अंदर पहुंचेगा ही नहीं यहाँ पे, तो वो अपना साइट ऑफ एक्शन भी नहीं देगा। तो यही हमारा टर्म था आज का कि आयोनाइजेशन के होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, आयोनाइज और अनआयोनाइज दोनों ही चीज़ हमारी होनी चाहिए। तो वही यहाँ पे लिखा है कि अनआयोनाइज और आयोनाइज दोनों का बैलेंस होना बहुत जरूरी है अगर हमको अच्छी फार्माकोकाइनेटिक्स चाहिए, यानी कि अच्छी हमें सेल जो ड्रग है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए, उस ड्रग का असर चाहिए हमारी बॉडी पे। तो इसके बाद आयोनाइज फॉर्म होती है हमारी वाटर सॉल्युबल होती है। मैंने बताया कि आयोनाइज हमारा क्या होता है, हाइड्रोफिलिक नेचर का, और hydrophilic is equal to water soluble, water soluble. उसके बाद जो अनआयोनाइज फॉर्म होती है हमारी, वो हमारी क्या करती है, क्रॉस सेल मेम्ब्रेन, यानी कि जो मैंने यहाँ पे बताया सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करने में ये हमारी हेल्प करती है। इस तरह से एग्जाम्पल अगर देखें तो मोस्टली जो हमारे ड्रग होते हैं वैसे तो वो वीक एसिडिक या वीक बेसिक होते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने एक दिखाया, जैसे एसिटिक एसिड है तो ये हमारा इस तरह डिजोल्व होता है कि अनआयोनाइज फॉर्म में ये है, फिर वो डिजोल्व हो जाएगा, यहाँ पे कंजुगेटेड बेस बनाएगा और यहाँ पे हमारा ये एसिड फॉर्म हो जाता है C H three C double O negative, और इसको कंजुगेटेड बेस बोलते हैं। अब ये काम कैसे करेगा, जैसे मान लो हमारा जो डिजोल्व होगा एसिटिक एसिड हमने लिया किसी में मिलावट करके, मतलब और भी सात चीज़ें मिलके तब हमारा ड्रग अंदर जाता है, केवल ड्रग नहीं होता एक्चुअल में, उसके साथ हमारा एक्सपीसिएंट होगा, बहुत सारी चीज़ें मिलके एक कंप्लीट मेडिसिन बनती है, वो हम खाएंगे, फिर हमारा ये अनायनिक फॉर्म में जाएगा। देन ये हमारा जैसे गया यहाँ पे मान लो इसमें जब लेंगे तो अनायनिक फॉर्म होगा, देन जैसे ये हमारा ब्लड में पहुंचेगा वहाँ पे ये हमारा आयोनाइज में हो जाएगा कन्वर्ट, ठीक है, आयोनाइज में कन्वर्ट हो गया। देन जैसे ये डिस्ट्रीब्यूशन में पहुंचेगा अगेन इसके साथ कोई सा भी हमारा कंजुगेटेड बेस एसिड मिलके अगेन ये हमारा क्या हो जाएगा, एक अनआयोनाइज फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, और देन ये हमारा क्या करेगा, क्रॉस करेगा और वहाँ पे जाके अपना जो है एक्चुअल फार्मास्यूटिकल जो इसका एक्शन होगा उसको ये शो करेगा। तो इस तरह ये हमारे काम करते हैं, ठीक है फ्रेंड। बाकी कोई भी चीज़ हो, जैसे अब इसको हम कैलकुलेट कैसे करते हैं वो चीज़ आपको बता दूं, तो ये हमारा निकलता है हेंडरसन हैसलबच इक्वेशन के द्वारा, जिसको हम डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बोलते हैं। अब इस चीज़ को कैलकुलेट अगर जैसे अगर कभी ज़्यादा लेंथ में लेंथ ही आ जाता है क्वेश्चन दस नंबर में ये वाला, तो वैसे तो बहुत सारा कंटेंट मैंने आपको बता दिया, ये चीज़ भी आपको जो है नोट डाउन करनी है, ये भी बहुत ज़रूरी है, तो ये आपके लिए बहुत है। लेकिन अगर फिर भी आ जाता है तो आप इसको जो है डेरिवेशन भी कर सकते हैं। ये हमारी वही है जो बफर इक्वेशन में हमने स्टडी की थी थर्ड सेम में, उसके साथ ही है कि पीएच हम कैसे निकालेंगे, P K plus log ionise form upon unionise, ये हमारा एसिड के लिए हो गया, और pH K plus log unionise upon ionise, ये हमारा वीक बेस के लिए हो गया। यानी कि जो हमारे ड्रग्स होते हैं उनकी अगर हमको वैल्यू निकालनी है कि कितना कोई ड्रग हमारा आयोनाइज हो रहा है कितना नहीं हो रहा, तो वो यहाँ पे इस तरह हम निकाल सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को ये पूरा टॉपिक समझ आ गया होगा। वीडियो लेंथी हो चुकी थोड़ी सी, इसीलिए बोल रहा था कि अब जो आगे के टॉपिक होंगे वो हम नेक्स्ट वीडियो में Cover करेंगे। बाकी जो है डिस्क्रिप्शन में आप विजिट करना, वहाँ आपको प्ले मिलेगी, आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। वेबसाइट पर आप जाएंगे वहाँ आपको नोट्स मिलेंगे। बाकी धीरे धीरे हम अपडेट करते रहेंगे। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, take care, bye bye.